Singh कहते हैं कि देखो, हम भी एक गरीब परिवार से हैं, हमने भी गरीबी देखी है, हम जानते हैं कि गरीबों का दर्द क्या होता है। वो ये देखने के बाद लगता है कि वाकई Pawan Singh वो इंसान है जो बिना कहे, बिना शोर किए, बिना किसी मीडिया के वो कर दिखाते हैं जो लोग सपने में भी नहीं सोच पाते। आधी रात का समय होता है, पावर स्टार Pawan Singh अपने टीम के लोगों के साथ गाड़ी से पहुंचते हैं और गाड़ी से उतरकर Pawan Singh अपने आसपास के जितने भी रिक्शा चलाने वाले, ठेला चलाने वाले लोग रहते हैं, उन सबको पवन कंबल देते हैं। और तो और पवन अपने हाथ से बकायदा सारे बुजुर्गों को कंबल उड़ाते हैं और एक एक करके पवन ढेर सारे लोगों को कंबल ओढ़ाते जाते हैं, बांटते जाते हैं। और जब ये सब करते हुए उनको मीडिया कर्मी देखते हैं और जब उनसे बातचीत करते हैं और जानने की इच्छा जताते हैं कि पवन भैया आप इतनी रात को, वो भी ऐसी जगहों पर गरीबों के बीच ठेला चलाने वालों को, रिक्शा चलाने वालों को अचानक से कंबल बांटते हुए नजर आए, इसके पीछे का क्या कारण है? कहीं आप चुनाव के लिए तो ये सब नहीं कर रहे हैं? क्योंकि चुनावी चर्चा भी काफी चल रही है और खबर ये आ रही है कि आप हो सकता है लोकसभा चुनाव लड़ने वाले हैं, तो क्या आप चुनाव को मद्देनजर देखते हुए ये सब कर रहे हैं? Pawan Singh कहते हैं कि देखो, हम भी एक गरीब परिवार से हैं, हमने भी गरीबी देखी है, हम जानते हैं कि गरीबों का दर्द क्या होता है, वो भी इस कड़ाके की ठंड में। इसलिए हमको लगा कि जो भी गरीब लोग हैं, जो असहाय लोग हैं, जिनके पास कोई सहारा नहीं है, जिनके पास रहने को छत नहीं है, जिनके पास ठंड काटने को कंबल नहीं है, उनकी गरीबी को जब हमने देखा, महसूस किया, तब हमको लगा कि इन गरीबों के लिए हमसे जो भी हो पाएगा हम अपनी तरफ से करेंगे। और Pawan Singh इतने उदार स्वभाव के हैं, इतने दयालु प्रवृत्ति के हैं कि अपने टीम के लोगों के साथ पवन पटना में तीन से चार बजे भोर में निकलते हैं और सड़कों पर जितने गरीब दिखते हैं, जिनके पास कंबल नहीं होता, जिनके पास छत नहीं होता है, उन सबको पवन न सिर्फ कंबल बांटते हैं बल्कि एक एक लोग को पवन अपने हाथ से कंबल उड़ाते भी हैं। इसके अलावा Pawan Singh कहते हैं कि मेरी कोई मंशा ऐसी नहीं है कि इसका प्रचार हो, हम मीडिया कर्मी को बुलाएं और लोगों को बताएं कि Pawan Singh कंबल बांट रहा है। मेरे से जितना हो पाएगा मैं गरीबों की मदद करूंगा, बिना मीडिया, बिना किसी प्रचार प्रसार के। ये मेरे अंदर का भाव था, हमको लगा कि मेरे हाथ से गरीबों का कल्याण होना चाहिए, असहाय लोगों का उत्थान होना चाहिए, इसलिए हमसे जितना हो पाया हम अपनी तरफ से एक छोटी सी कोशिश किए हैं। हमको कोई शौक नहीं था कि हम जो कर रहे हैं उसको मीडिया कवर करे। ये सुनने के बाद, ये देखने के बाद लगता है कि वाकई Pawan Singh वो इंसान है जो बिना कहे, बिना शोर किए, बिना किसी मीडिया के वो कर दिखाते हैं जो लोग सपने में भी नहीं सोच पाते। इसके पीछे का मंशा क्या है, इसको हम साइड कर देते हैं। हो सकता है Pawan Singh चुनाव लड़ने के लिए ये सब कर रहे हो। इसके पहले हमने आपको बताया था कि अक्षरा सिंह ने भी गरीबों के बीच कंबल बांटी है और इन दोनों को लेकर ऐसी खबरें सोशल मीडिया पर चलती रहती हैं कि ये दोनों चुनाव लड़ने वाले हैं, लेकिन ये दोनों अचानक से आधी रात को निकलते हैं और कंबल बांटते हुए नजर आते हैं। बार बार हम वही कहेंगे कि मंशा चाहे कुछ भी हो, लेकिन अगर कोई गरीबों की मदद कर रहा है, असहाय लोगों का सहारा बन रहा है, तो ये बहुत अच्छी बात है, बहुत बड़ी बात है, खासकर Pawan Singh जैसे बड़े कलाकार के लिए जो बिना कहे, बिना किसी प्रचार प्रसार के अचानक से आता है और गरीबों की मदद के लिए उठ खड़ा होता है। बाकी आप Pawan Singh के लिए क्या कहना चाहेंगे, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त।